चलो आगे पढ़ते हैं। Now we are really going to get some water woman. अब मैंने चूंकि पहले ही आपको बोला था कि इस स्टोरी में लेंचो के अलावा भी कुछ कैरेक्टर्स हैं, उनमें से एक कैरेक्टर ये वुमन है। लेंचो जाके उस वुमन को कहता है कि अब लग रहा है कि हमें कुछ पानी मिलेगा। अब हमें कुछ पानी मिलेगा का मतलब ये हुआ कि बारिश होगी और हमारी फसल को पानी मिलेगी, उस धरती को पानी मिलेगी जिससे फसल होने वाला है। The woman who was preparing supper replied yes God willing. अब वो जो वुमन थी वो क्या कर रही थी, सपर यानी डिनर को प्रिपेयर कर रही थी, रात का भोजन पका रही थी। उसने रिप्लाई किया यस गॉड विलिंग, हाँ बिल्कुल भगवान ने चाहा तो हमें बारिश जरूर मिलेगी, बारिश होगी और हमारा फसल बहुत अच्छा होगा। The older boys were working in the field while the smaller ones were playing near the house until the woman called to them all come for dinner. इसका मतलब ये हुआ कि जो बड़े लड़के थे, मैंने आपको पहले ही कहा था कि चूंकि इसमें लेंचो के अलावा भी कुछ कैरेक्टर्स हैं, उसमें ये बड़े लड़के, देखो इस चैप्टर में जो बाकी कैरेक्टर है ना लेंचो के अलावा, उसको डिस्क्लोज नहीं किया गया कि लेंचो से क्या रिश्ता था, बट ओवरऑल एक मतलब पॉसिबिलिटीज़ दिख रही है कि चूंकि वो, उम, अकेला घर था वहाँ पे उस एंटायर वैली में, तो लेंचो अकेले नहीं रहता होगा, जो लोग उसके साथ रह रहे वो घर वाले ही रहे होंगे, तो शायद मोस्ट प्रोबेबली वो जो वुमन है उसकी पत्नी रही होगी और ये सब उसके बच्चे हैं। तो जो बड़े वाले लड़के थे वो क्या कर रहे थे, वर्किंग इन द फील्ड, वो खेत में काम कर रहे थे, वाइल जबकि द स्मॉलर वन जो छोटे वाले थे were playing near the house, अपने घर के पास ही खेल रहे थे। अनटिल कब तक खेल रहे थे, the woman call to them all come for dinner, और वुमन ने जैसे ही उन लोगों को डिनर के लिए बुलाया वे लोग वहाँ से चले गए। And it was during the meal that just as Lencho had predicted big drops of rain began to fall. और चूंकि वो लोग इकट्ठे हो गए थे सपर के लिए, डिनर के लिए, और डिनर अभी कर ही रहे थे तभी big drop of rains fall होने लगी, यानी बहुत ही ज़्यादा तेज़ बारिश होने लगी। और ये प्रेडिक्शन लेंचो ने पहले ही कर दिया था, उसी प्रेडिक्शन के अकॉर्डिंग तेज़ बारिश होने लगी। यानी यहाँ पे जो हम लोग पढ़े इससे क्या पता चलता है, इससे ये पता चलता है कि मौसम देखकर लेंचो जाके उस औरत को बोलता है कि लगता है बारिश होगी, और इस पे औरत कहती है जो सपर पका रही होती है, जो, उम, सपर प्रिपेयर कर रही होती है, वो बोलती है कि हाँ भगवान ने चाहा तो बारिश होगी। बड़े वाले जो लड़के थे वो खेत में काम कर रहे थे और छोटे वाले लड़के घर के पास ही खेल रहे थे। और जब उस महिला ने अपने बच्चों, बच्चों तो मैं नहीं बोलूँगा, उन छोटे-छोटे बालकों को जब बुलाया तो वो लोग चले गए डिनर के लिए, इकट्ठे हो गए और डिनर कर ही रहे थे तभी बहुत तेज़ बारिश होने लगी। तो ये जो कुछ लाइंस थे उसका मतलब यही निकलता है। Thank you for watching the video.